नमस्कार, ET Now Swadesh पर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग स्वदेश, आपके साथ मैं हूं मानसी दवे। मंगलवार की सुबह और आइए शुरुआत करते हैं सीधा विदेशी बाजार के संकेतों को समझकर। इस वक्त विदेशी बाजार में उथल पुथल, बिकवाली का दबाव जो है वो कायम है, गिरावट के साथ कामकाज हम देख रहे हैं। लेकिन एशियाई बाजार की शुरुआत अगर देखें, पर्टिकुलरली SGX Nifty को अगर देखेंगे, हरे निशान के साथ इस वक्त ये ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। हल्की सी ही सही, लेकिन 25 से 30 अंकों की बढ़त यहाँ पर आप देख पाएंगे और 17,050 के आसपास के लेवल्स यहाँ पर कामकाज। तो शुरुआत हल्की सी तेजी के साथ हुई है, जिसे पॉजिटिव नोट के तौर पर माना जरूर जा सकता है। लेकिन जापान और कोरिया के बाजार भी अगर देखेंगे, वहां से भी पर्टिकुलरली एशियन मार्केट्स की अगर बात करें, एक अच्छी शुरुआत कही जाएगी। बीती रात अमेरिकी बाजार की अगर बात करें, लगातार हर ट्रेडिंग सेशन में जो बिकवाली का दबाव है वो अब भी कायम है। अमेरिकन मार्केट्स में लगातार पांचवा ट्रेडिंग सेशन रहा कल, जबकि बिकवाली हावी होती हुई दिखी। 330 अंकों की गिरावट हमने डाउ में देखी। बावन हफ्तों के निचले स्तरों पर गिरकर Dow Jones बंद हुआ। Nasdaq टेक्नोलॉजी हैवी काउंटर्स में लगातार बिकवाली का दबाव है, जिसका इंपैक्ट Nasdaq पर भी पड़ रहा है लगातार, वहां पर भी लाल निशान के साथ ट्रेड्स। और S&P में भी हमने देखा बिकवाली के साथ करीब एक से डेढ़ परसेंट की गिरावट Nasdaq और S&P में भी नजर आई। डाउ फ्यूचर्स की स्थिति इस वक्त अगर देखेंगे, हम देख रहे हैं हरे निशान के साथ वहां पर खरीदारी 200 अंकों की बढ़त जरूर दिख रही है, लेकिन अक्रॉस the globe अगर यूएस मार्केट्स की अगर बात करें, बीती रात बिकवाली का दबाव और लगातार ये पांचवा ट्रेडिंग सेशन दिखा, जबकि एक गिरावट हावी होती हुई दिखी। कल दोपहर को यूरोपियन मार्केट्स जब क्लोज हुए, हमने रिकॉर्ड लोज वहां पर भी देखे। 2002 के बाद अगेंस्ट डॉलर वहां पर जिस तरह के सेंटिमेंट्स नजर आ रहे हैं, ऑफकोर्स यहाँ पर कई सारे फैक्टर्स, कई सारे ट्रिगर्स है जो कि इम्पैक्ट कर रहे हैं इन तमाम मार्केट्स को। इंडस्ट्रियल प्रॉफिट्स के डेटा आज चाइना रिपोर्ट करेगा, इस पर फोकस करना चाहिए। तो इकोनॉमिक इंडिकेटिव एक्शंस भी हैं जिस पर हमें नजर रखनी होगी। और इसके अलावा अगर कमोडिटीज, बुलियन मार्केट, क्रिप्टोज की बात करें तो पर्टिकुलरली ऑयल प्राइसेस में एक राइजिंग ट्रेंड जरूर देखने को मिला, लेकिन ऑल इन ऑल कच्चे तेल की चाल पर मंदी की आशंका अब भी कायम है। जो स्तर थे वहां से हल्की सी बढ़त जरूर दिखी होगी, लेकिन अब भी हमने देखा पचासी डॉलर के नीचे ब्रेंट के दाम पहुंचते हुए देखने को मिले। चाहे फिर ब्रेंट क्रूड की बात करें या फिर घरेलू कच्चे तेल की बात करें, एनर्जी पैक में जो बिकवाली है वो अब भी कायम है। डॉलर में मजबूती लगातार नजर आ रही है, जिसके चलते सोने में कमजोरी, बुलियन मार्केट जो है वो भी टूटता हुआ नजर आ रहा है। एक वक्त जब अक्रॉस इक्विटीज, एसेट क्लासेस जब बाजार टूटते थे, bullion market particularly safe haven के तौर पर माना जाता था, लेकिन इस वक्त बुलियन मार्केट में भी कोई एक्शन नजर नहीं आ रहा है। बिकवाली है कॉमिक्स पर अगर सोने के दाम देखेंगे, साल के निचले स्तर पर देखे जा रहे हैं। बिकवाली का दबाव सोने चांदी दोनों पर ग्लोबल मार्केट्स में भी नजर आ रहा है और साथ ही डोमेस्टिक मार्केट्स में भी गिरावट जो है वो लगातार हावी होती हुई दिखी है। डॉलर इंडेक्स की अगर बात करेंगे एक डॉलर के लेवल्स के आसपास ये ट्रेड करते हुए यूएस 10 ईयर बॉन्ड यील्ड जो है उसमें एक लोअर एज जरूर दिखा है, 3.87 के लेवल्स यहाँ पर आप देख पाएंगे। और बिटकॉइन में ऑलमोस्ट 3% राइजिंग ट्रेंड हमने देखा 19,000 डॉलर के लेवल्स के पास, ये भी इंटैक्ट है। तो मिले जुले संकेत इस वक्त कहे जाएंगे क्योंकि बीती रात अमेरिकन मार्केट्स की बिकवाली को जरूर ध्यान में रखिए, लगातार 5 सेशन से गिरावट हावी हो रही है। और इसके अलावा एशियाई बाजार की शुरुआत जो है वो ऑन अ पॉजिटिव नोट है। SGX Nifty में हल्की सी खरीदारी है, अब ये खरीदारी कितनी इंटैक्ट रहती है इस पर हमें नजर बनाकर रखनी होगी। आइए F I S D I S का एक्शन एक बार देख लेते हैं। सितंबर में एफ I S की कैश मार्केट में हमने अब तक की बड़ी बिकवाली देखी है। शुरुआत बिकवाली के साथ हुई थी सितंबर महीने के, उसके बाद खरीदारी का एक ट्रेंड दिखा, उसके बाद फिर से सेलिंग इंटेंसिटी जो है वो लगातार बढ़ती रही। पिछले 4 दिनों में करीब 11,000 करोड़ रुपए के शेयर्स कैश मार्केट में एफ I S की तरफ से बेचे गए हैं। कल के डेटा अगर देखेंगे कैश मार्केट में एफ I S ने 5,101 करोड़ की बिकवाली की है। कैश मार्केट में डी I S की करीब 3,500 करोड़ की खरीदारी आई है। वायदा बाजार में इंडेक्स फ्यूचर्स में एफ I S की 941 करोड़ की खरीदारी है और इंडेक्स ऑप्शंस में 9,705 करोड़ की खरीदारी के आंकड़े। तो कैश मार्केट में एफ I S की सेलिंग इंटेंसिटी को भी एज अ कंसर्न ही माना जाए क्योंकि सितंबर का महीना लगातार सेलिंग यहां पर बढ़ती दिखी और पिछले 4 सेशन में जो सेलिंग के आंकड़े आए हैं वो चिंता की बात है क्योंकि कुल मिलाकर 11,000 करोड़ तक की बिकवाली एफ I S ने की है।